नमस्कार, आप देख रहे हैं Jio news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक Jio news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर Jio news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
हाथरस केस में सीएम योगी आदित्यनाथ ने दिए सीबीआई जांच के आदेश। जी हां, हाथरस गैंगरेप मामले में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई से जांच कराने के आदेश दिए हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के ऑफिस ने ट्वीट करके इसकी जानकारी दी है। सीएम योगी ने कहा कि हाथरस की दुर्भाग्यपूर्ण घटना और जुड़े हुए सभी बिंदुओं की गहन जांच पड़ताल के उद्देश्य से यूपी सरकार इस प्रकरण की विवेचना केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी सीबीआई के माध्यम से कराने की संस्तुति कर रही है। इस घटना के लिए जिम्मेदार सभी लोगों को कठोरतम सजा दिलाने के लिए हम संकल्पबद्ध हैं। इससे पहले सीएम योगी ने अपने एक ट्वीट में लिखा था कि उत्तर प्रदेश में माताओं बहनों के सम्मान स्वाभिमान को क्षति पहुंचाने का विचार मात्र रखने वालों का समूल नाश सुनिश्चित है। उन्हें ऐसा दंड मिलेगा जो भविष्य में उदाहरण प्रस्तुत करेगा। आपकी यूपी सरकार प्रत्येक माता बहन की सुरक्षा व विकास हेतु संकल्पबद्ध है। यह हमारा संकल्प है, हमारा वचन है। देश में कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा पैंसठ लाख के पार, 24 घंटों में सामने आए पचहत्तर हजार आठ सौ उनतीस नए मामले। जी हां, भारत में तेजी से फैल रहा कोरोना संक्रमण पैंसठ लाख के आंकड़े को भी पार कर चुका है। दुनिया में सबसे तेजी से संक्रमण भारत में ही फैल रहा है। पिछले 24 घंटों में पचहत्तर हजार से ज़्यादा कोरोना के मामले दर्ज किए गए, जबकि बीते 24 घंटों के दौरान बिरासी हजार दो सौ साठ संक्रमित इलाज के बाद ठीक हुए हैं। तो वहीं इस दौरान 940 संक्रमितों की जान भी चली गई है। इसके साथ ही देश में अब तक कोरोना संक्रमण से एक लाख एक हज़ार सात सौ बेरासी मरीजों ने अपनी जान गंवाई है। स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा ताज़ा जारी आंकड़ों के अनुसार देश में अब कुल संक्रमितों की संख्या पैंसठ लाख उनचास हज़ार तीन सौ तिहत्तर हो गई है। इसमें से अब तक एक लाख एक हज़ार सात सौ बेरासी संक्रमितों की जान चली गई है। एक्टिव केस की संख्या घटकर नौ लाख सैंतीस हज़ार छः सौ पच्चीस हो गई है। मायावती ने सरकार से पूछा सवाल, कहा परिवार ने डीएम पर धमकाने सहित लगाए हैं कई आरोप, ऐसे में उनके रहते कैसे होगी निष्पक्ष जांच। जी हां, उत्तर प्रदेश के हाथरस में हुए गैंगरेप मामले के बाद से ही सूबे की योगी सरकार सवालों के घेरे में है। लगातार विपक्ष हर मोर्चे पर सरकार को घेरता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही पुलिस की कार्यप्रणाली पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं। डीएम द्वारा परिवार को धमकाने का मामला भी सुर्खियों में है। इसी बीच उत्तर प्रदेश की पूर्व सीएम और बीएसपी प्रमुख मायावती ने योगी सरकार को घेरते हुए सवाल पूछा है कि पीड़ित परिवार ने हाथरस के डीएम पर धमकाने सहित कई अन्य आरोप लगाए हैं, ऐसे में उनके रहते निष्पक्ष जांच कैसे हो सकती है।
मायावती ने ट्वीट करते हुए लिखा कि हाथरस गैंगरेप कांड के पीड़ित परिवार ने जिले के डीएम पर धमकाने आदि के कई आरोप लगाए हैं, फिर भी यूपी सरकार की रहस्यमयी चुप्पी दुखद व अति चिंताजनक है। हालांकि सरकार सीबीआई जांच हेतु राजी हुई है, किंतु उस डीएम के वहां रहते इस मामले की निष्पक्ष जांच कैसे हो सकती है, लोग आशंकित हैं। कोरोना से संक्रमित अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, मुझे अब काफ़ी बेहतर लग रहा है, हमें अमेरिका को महान बनाना है। जी हां, पूरी दुनिया में कोविड 19 महामारी ने कहर बरपाया हुआ है। इस बीमारी से संक्रमित मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। जब तक कोरोना की वैक्सीन बाजार में नहीं आ जाती, इससे राहत नहीं मिलने वाली है। इसी कड़ी में अमेरिका से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। दरअसल कोरोना से संक्रमित पाए गए अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की तबीयत में थोड़ा सुधार देखने को मिला है। उन्होंने अपने स्वास्थ्य की जानकारी खुद दी है। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप का कोरोना संक्रमण का इलाज वाल्टर रीड अस्पताल में चल रहा है। इसी दौरान अपने स्वास्थ्य को लेकर उन्होंने कहा कि मुझे अब काफ़ी बेहतर लग रहा है। हम सभी मुझे वापस लाने के लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं। मुझे वापस आना होगा क्योंकि हमें अमेरिका को फिर से महान बनाना है। बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर बीजेपी जेडीयू के बीच सीटों को लेकर बन गई बात, 50-50 फॉर्मूले पर नीतीश कुमार ने भरी हामी। जी हां, बिहार में होने वाले आगामी विधानसभा चुनाव के मद्देनजर महागठबंधन में सीट बंटवारे की घोषणा कर दी है। इस चुनाव में तीसरा मोर्चा भी उभर कर सामने आया है। हालांकि चुनाव के नतीजों के बाद तस्वीर पूरी तरह से साफ हो जाएगी कि सूबे की गद्दी पर कौन बैठेगा। इस बीच एनडीए में भी सीट बंटवारे को लेकर बात बनने की खबर सामने आ रही है। खबर है कि बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा और नीतीश कुमार ने 50-50 के फॉर्मूले पर हामी भरी है। हालांकि इसे लेकर अभी औपचारिक ऐलान होना बाकी है। आपको ज्ञात हो कि इससे पहले खबर थी कि नीतीश कुमार की जेडीयू बिहार विधानसभा चुनाव में बीजेपी से अधिक सीटों पर चुनाव लड़ने पर अड़ी हुई है, लेकिन अब खबर है कि नीतीश बाबू मान गए हैं। ऐसे में अब जेडीयू जहां 122 सीटों पर चुनाव लड़ेगी, तो वहीं बीजेपी 121 सीटों पर अपनी किस्मत आजमाएगी।